हेलो एवरीबॉडी, आज की इस वीडियो में हम एक न्यू कॉन्सेप्ट जो कि data center business है उसके बारे में बात करेंगे। काफ़ी लोग data center business model लेकर आए हैं इन इंडिया, तो आज हम I T industry के बारे में बात करेंगे, data center business in India के बारे में बात करेंगे और समझेंगे कि ये क्लाउड पार्टिकल क्या होता है और कैसे आप क्लाउड पार्टिकल प्लान बना सकते हो। आप सब क्लाउड पार्टिकल बिजनेस से कैसे प्रॉफिट अर्न कर सकते हो ये भी समझेंगे। बात करते हैं data center के बारे में। Data center business से कैसे प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं वो भी हम समझते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं और बढ़ते हैं आगे ये समझने के लिए कि data center क्या होता है। जो आपके मोबाइल का या सोशल मीडिया का डेटा है, कॉर्पोरेट इंडस्ट्रीज का डेटा है, कुछ भी जो भी आप ऑनलाइन करते हैं वो जहाँ स्टोर होता है उसे हम data center कहते हैं। तो ये जो डेटा है इसको न्यू गोल्ड कहा जाता है और ये इंडस्ट्री बढ़ रही है, गवर्नमेंट भी इसमें पार्ट ले रही है और ये I T industry से रिलेटेड है। डेटा जहां आपका स्टोर हो रहा है वो data center होता है, जहां एक बहुत बड़ी मशीन होती है जहां सारा डेटा स्टोर होता है। एग्जाम्पल लेते हैं, एप्पल मोबाइल आप यूज़ करते हैं, उसमें आईक्लाउड स्टोरेज होती है और उसमें आपका सारा डेटा स्टोर होता है। वहाँ आपको मोबाइल रिमाइंड करवाता है कि आपका डेटा यहाँ स्टोर होता है और आईक्लाउड स्टोरेज फुल हो चुकी है। तो ये जो डेटा होता है ये भी कहीं ना कहीं स्टोर होता है। तो जो कंपनीज अपने डेटा को कहीं ना कहीं स्टोर करवाती हैं और जहां वो स्टोर करवाती है उसे data center कहा जाता है। अब ये डेटा सेंटर्स काम कैसे करते हैं? डेटा सेंटर्स होते हैं, सर्वर्स होते हैं और क्लाउड स्टोरेज होती है। तो जो सर्वर्स हैं वो डेटा सेंटर्स में अवेलेबल होते हैं। उन सर्वर्स में डेटा जो है वो स्टोर किया जाता है गीगाबाइट में। अब ये सब क्यों करना पड़ता है? फेसबुक का एग्जाम्पल लेते हैं। आप अपनी फेसबुक में लॉगिन करेंगे तो पूरा डेटा आ जाएगा। अगर लॉग आउट करके किसी और डिवाइस में लॉगिन करेंगे तो वही सेम डेटा आपका वहाँ भी आ जाएगा। इसलिए कंपनीज को डेटा सेंटर्स की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि ये जो डेटा है उसी के थ्रू वहाँ शो होता है। अब जो कंपनीज होती हैं ये मल्टीपल डेटा सेंटर्स में अपना डेटा स्टोर करती हैं, मिनिमम तीन जगह पर स्टोर करती हैं और लोकेशंस बहुत दूर दूर होती हैं। किसी भी ट्रेजेडी की वजह से एक data center बंद हो जाता है तो दूसरा data center काम करता है। इसलिए कोई भी आप कंपनी ले लो, गूगल, मेक माई ट्रिप या कोई भी कंपनी पूरे टाइम चलती रहती है, कभी ये बंद नहीं होती और डेटा सेंटर्स की वजह से ही बंद होती है। अब जानते हैं कि data center business क्या है। Data center business in India means किसी के data center का एक ब्लॉक आप परचेज करके उससे इनकम जनरेट कर सकते हो, यानी कि आपको डेटा सेंटर मॉडल से कुछ रेंट आता रहेगा। Data center business model का मतलब है एक data center के ब्लॉक्स में से आप कुछ परचेज कर सकते हो। वो डिपेंड करता है कि आप कितने ब्लॉक्स परचेज करना चाहते हो एज पर your budget. ये डेटा सेंटर इन्वेस्टमेंट से आपका अच्छा खासा आर ओ आई जनरेट होता है जो कि आप रेंट के फॉर्म में अर्न कर सकते हो।
ऐसी ही एक कंपनी है जो कि आपको data center में इन्वेस्ट करके पैसे कमाने में हेल्प करती है। Abacus data center plan से आप अपने बजट के अकॉर्डिंगली इन्वेस्ट करके कुछ ब्लॉक्स परचेज कर सकते हो। Abacus data center business का सबसे बड़ा सर्वर है एक सौ बानवे ब्लॉक्स का। क्योंकि ये कॉस्टली है तो इसे छोटे छोटे ब्लॉक्स में डिवाइड कर दिया गया है। अगर आप चाहें तो यहाँ एक ब्लॉक परचेज कर सकते हो। यहाँ data center में इन्वेस्ट करने से आपको जो रेंटल इनकम आती है वो टेन इयर्स तक आती है। इस Abacus data center प्लान में आपको दो ब्लॉक से लेकर पूरे एक सौ बानवे ब्लॉक्स तक परचेज करने का ऑप्शन मिलता है। इन प्लान्स के साथ आपको अग्रीमेंट मिलता है कि आपका जो आर ओ आई है वो आपको हर महीने फॉर टेन इयर्स मिलता रहेगा। ये टेन इयर्स का इसलिए है क्योंकि data center की लाइफ भी टेन इयर्स तक की होती है। इस क्लाउड पार्टिकल बिजनेस से आप इजीली रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। अब आप सोच रहे होंगे कि ये फेक है या जेन्युइन, तो मैं आपको ये कंफर्म कर दूं कि ये बिल्कुल जेन्युइन है क्योंकि गवर्नमेंट अप्रूव्ड है। गवर्नमेंट ने ये data center business अप्रूव किया है और Abacus data center certified business plan लेकर आया है। तो यहाँ आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि यहाँ कुछ फेक है। इस data center business प्लान में आप भी पार्ट ले सकते हो और data center के कुछ ब्लॉक्स परचेज कर सकते हो। ये data center business प्लान बहुत ही अच्छा प्लान है और आपको अच्छा खासा आर ओ आई जनरेट करके दे सकता है। इससे आप कुछ हजार नहीं लाखों में प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। अब वीडियो को यहाँ एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video. We will see you again soon. Take care, bye bye.